इस क्वेश्चन में दिया गया है potential energy of a long spring when stretched by two centimetre. कितने सेंटीमीटर? 2 सेंटीमीटर इज यू। आपको दिया जा रहा है कि जब स्प्रिंग को हम स्ट्रेच करते हैं 2 सेंटीमीटर तो उसमें जो स्टोर्ड potential energy है वो यू है। इसका मतलब क्या हो गया, केस फर्स्ट हो गया। सॉल्यूशन है ये केस फर्स्ट। एक्स की वैल्यू कितनी है, एक्स की वैल्यू है 2 सेंटीमीटर और जो एनर्जी है यू वन की वैल्यू वो यू है। तो फॉर्मूला क्या आएगा, U is equal to होता है हाफ के एक्स स्क्वायर। ये होता है potential energy stored in a stretched spring, ये फॉर्मूला हो गया। इसका मतलब हमने यहाँ से यू वन निकाला, यू वन क्या निकाल लिया, हमारे पास यू वन की जो वैल्यू हो गई वो क्या हो गई, हाफ के एक्स स्क्वायर। तो यहाँ पे कितना दिया जा रहा है आपको, ये एक्स वन स्क्वायर हो जाएगा। तो एक्स वन की वैल्यू दी गई है, तो यू वन की वैल्यू यू हाफ और के लिख दिया और एक्स यहाँ पे कितना 2 सेंटीमीटर, तो 2 का स्क्वायर कर दिया। ये इक्वेशन हो गई फर्स्ट। केस सेकंड क्या बोला जा रहा है, केस सेकंड में if the spring is stretch by 8 centimetre, इसका मतलब एक्स टू की वैल्यू हो गई है 8 सेंटीमीटर। अब आपको बताना है कि यू टू की वैल्यू कितनी होगी in the terms of U. इसका मतलब क्या लगेगा, U two is equal to half K X two square हो जाएगा। यू टू निकालना है, हाफ के एक्स की वैल्यू कितनी है आपके पास, एक्स की वैल्यू है 8 सेंटीमीटर, तो इसका 8 का स्क्वायर कर दीजिए। तो क्या हो जाएगा ये, ये हो जाएगा वन बाई टू के और यहाँ से आ जाएगा 64। क्या आ जाएगा, 64 आ जाएगा। अब जरा देखिए करना क्या है कि ये इक्वेशन हो गई 2, 2 को डिवाइड कर दो, equation 2 divide by equation first, तो क्या आएगा U two upon U is equal to आएगा हाफ के 64 डिवाइड बाई कितना आएगा जाके, इसको मैं ऐसे भी ले सकता था वन बाई टू के और यहाँ पे आएगा 4, इक्वेशन फर्स्ट वन बाई टू के यहाँ पे आएगा 4, one by two one by two cancel, के से के कैंसिल, सिक्सटी फोर फोर से कैंसिल होगा तो आएगा 16। इसका मतलब यू यू टू आएगा वो 16 टाइम्स ऑफ यू आ जाएगा। और ये ऑप्शन कौन सा है, ऑप्शन नंबर है थर्ड, इसको टिक कर लीजिए।